उम महालक्ष्मे नमो नमा, उम विश्ण प्रियाई नमो नमा, उम धन प्रदाई नमो नमा, उम विश्व जनन्याई नमो नमा, बोलिए लक्ष्मी मैया की भक्तू आज हम माता लक्ष्मी की महिमा का वर्णन करेंगे माता लक्ष्मी एक ऐसी देवी हैं कि जो भी भग सची श्रधा से सची भक्ती से इनका ध्यान लगाता है उनकी घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होने देती है भक्तु माता लक्ष्मी की अनेकों ही रोचक कहानिया है उनमें से कुछ कथाओं का वर्णन हम यहां करेंगे माता लक्ष्मी को धन धाननी की देवी माना जाता है हिंदु धर्म में माता लक्ष्मी की पूजा का विशेश प्रावधान है अक्षेत्रित्या वदीपावली के दिन लक्ष्मी ओम गनेश जी का पूजन किया जाता है भक्तों मातालक्ष्मी जिन भक्तों पर कृपा करती हैं उनके घर में धन धान्य की कोई भी कमी नहीं रहती है तो आईए भक्षमी के कुछ चमत्कारों की ये रोचक कहारियों श्री चर्णों में करके बंदन करते हैं हम महिमा वर्ण माता लक्षमी किरपा करना बंदन के बंदने भरना जिन भक्तों पर हो तेरी किरपा ठिक नहीं सकती बहाँ दरदधा जो सचे हो भगत तुम्हारे उन्हे की सदा ये बारे न्यारे सदा आपका ध्यान धरेंगे आप कही गुनगान करेंगे घर में आप पधारों मैया आप तो यही आवाहन करेंगे आप क्यों तो कई कथाए उन में से कुछ आज सुनाए भक्तों सुनों लगा कर ध्याँ लक्ष्टी बैया का कुड़े गार भक्तों एक समय की बात है किसी गाउ में एक साहुकार वा साहुकार नी रहते थे उनके तीन बेटे थे साहुकार बड़ा ही धर्म परायन था रोज सुबा उठकर असनाराधी करता और सूर्य को जल देता तथा माता लक्ष्मी और विश्णो जी की पुजा करता ऐसा कहते हैं कि मा लक्ष्मी की पुजा के साथ साथ यदि हम नारायन को भी पूछते हैं उनका ध्यान लगाते हैं तो उससे घर में सुख, शान्ती, समृध्धी आती हैं भक्तों साहुकार का गुजर बसर बड़े ही आराम से हो रहा था साहुकार को हमेशा साथ सफाई पसंदी भक्तों उसके ही विप्रीत साहुकार नी बड़ी ही आलसी थी वो ना तो सुबा जल्दी उठती ना ही साफ सफाई पर ध्यान देती घर में जाडू पोछा तक नहीं करती थी भक्तों साहुकार उसे समझाता कि घर में साफ सफाई रखनी चाहिए किन्तु साहुकार नी पर उसकी बातों का कोई असर ना होता था भक्तों साहुकार की जो है पत्नी वो तो आल सी जाने कितनी सो करना कभी उठे सबेरे जाड़ों को जन घर में पेरे साहुकार ने बड़ी समझाई रखनी चाहिए साप सभाई जिनका घर हो सुथर साप है रोज सबीरी तुम उठे जाओ साने करो बच्चों को कराओ सौक्ष हो घर का चूला चौकाओ काम पे वो चला जाए कहकर ताले दे कोई बहाना बना कर कहती मेरी नीद ना खुलती भक्तों इस प्रकार साहुकार की पत्नी साहुकार की बातों को टाल देती वो ना तो सुबे जल्दी उठकर रस्मान करती और ना ही बच्चों को कराती उसका घर बहुत ही गंदा रहता पडोस की औरते भी उसकी घर में ना आती थी भक्तों क्योंकि साहुकार में घर को साप सुथरा नहीं रखती थी बच्चे भी मैले कुचले कपड़ों में रहते थी भक्तों पडोस के भी भच्चे उनके साथ खेलने से मना कर देते धीरे धीरे साहुकार की घर में दरिद्रता आने लगी थी भक्तों उसका काम धंदा भी ठप होने के गगार पर था साहुकार उसे समझाता की यह तेरी साप सफाई ना करने के कारणी हुआ है साहुकार नी पर फिर भी कोई असर ना हुआ फिर साहुकार नी मा लक्ष्मी से विंती की की हे माता आप ही इसे सद्बुध्धी दे और एक दिन भक्तों चमतकार ही हो गया साहु कार्णी बाजार से कुछ सामान खरीद कर ला रही थी भक्तों आते आते उसे अंधेरा हो गया किन्तो उसने हाथ में लाल तेंदे रखी थी रास्ते में उसे एक औरत मिली और कहने लगी सुन लो बेहना मैं हूँ अकेली मुझे को समझो अपनी सहेली अपनी लाल तिन मुझे देखाओ और रास्ता भार कराओ चलते चलते हुआ अधेरा ना कोई संगी साथी मेरा मुझे रास्ता भार कराओ तुम बेहना रहसान तिरा हो कहने लगी ये साहु कार्णी तुमको पहले कभी देखा नहीं कहां से आई और क्या नाम है वो बोली मेरा नाम लक्षमी पासी के गाव में रहती है यहीं आज तुम्हारे गाव में आई भड़ी बेहन मेरी यहां है प्याई भक्तू साहु कार्णी ने अपनी लाल तेन की रोश्नी में उस औरत को रास्ता पार करा दिया रास्ते में बातें होती रही साहु कार्णी बोली बेहन तुम कौन हो और इस गाव में क्या करने आई हो वो औरत कहने लगी भक्तों मेरा नाम लक्ष्मी है मैं पास के ही गाव में रहती हूँ यहां मेरी बेहन ब्याही है किन्तु चलते चलते मुझे अंधेरा हो गया तो अपनी सहेली समझकर मुझे रास्ता पार करा दो साहुकार्मी ने लाल टेन की रोष्णी में रास्ता पार करा दिया भुक्तों दोनों आपस में सहेली बन गई तब मातालक्ष्मी बोली बहन तुम कभी मेरे घर आना और साहुकार्मी को अपने घर का पता देकर चली गई भक्तों अगले दिन साहु कार्मी माता लक्ष्मी के घर गई और देखा कि घर में बड़ी ही साप सफाई है साहु कार्मी माता लक्ष्मी से कहने लगे मा लक्ष्मी के आई घर में साहु कार्मी लगी है कहने बड़ी है घर में साप सफाई मा राक्ष्मी कहने लगी बहना, स्वाक्ष चाहिए घर सदा रहना, घर में होती इससे बरकत साहो कारनी लगी है कहने, ऐसे सफाई ना मेरे घर में, कभी तुम मेरे घर में आना मुझे जली का यही सिखाना, अगला दिन जब भी है आया, मा राक्ष्मी को घर में बोलाया, माता लाक्ष्मी जब है आयी, ना ते घर में साप सफाई भक्तों, इस तरह साहो कारनी के कहने पर, माता लाक्ष्मी उसके घर में आई, और देखा, ना तो घर में जब जब पोचा किया है, और ना ही साप सफाई है भक्तों, बच्चों ने भी मेले कुचले कपड़े पहन रखी है, माता लाक्ष्मी कहने लगी, बहना चलो, तुम घर की साप सफाई करो, मैं तुम्हें बताती हूँ कि किस तरह से घर साफ रखा जाता है, माता लाक्ष्मी साहो कार्णी को बताती गई, और साहो कार्णी ने पूरे घर की साप सफाई की, और खुद भी असनान करके साप कपड़े पहने, और बच्चों को भी सनान कराकर लक्ष्मी उसकी घर रोज आने लगी थी भक्तो साहुकार देखकर बड़ा ही प्रसंद हुआ और उसका कारोबार भी चल निकला जब साहुकार की हालवत ठीक होने लगी तो पडोस की आर्तों ने देखा साहुकार नी के घर ये कौन और अताती है एक पडोसन आकर बोलने लग कौन सहेली तुमने बनाई जो करवाती साफ सफाई पहली तो हमने है देखा करना तुमारा साफ के रहता साहुकार नी नीबत लाया लक्ष्मी ने मुझे को ये सिखाया उससे सीखा मैने सलीका साफ सफाई का ये तरीका इतना सुन के पडोसन बोली जो है बेहना तेरी सहीली उसको कल घर में ठहरारा हमसे भी उसको मिलवाना बोली साहुका रनी ने उससे कल मिलवा दूँ मैं उसे तुमसे उसे रोकनी को कहे दूँगी आया ना तुम मिलवा दूँगी भक्तों अगले दिन जब माता लक्ष्मी साहुकार्णी के घर आई तो साहुकार्णी बोली बेहन लक्ष्मी तुम आज मेरे घर रुख जाओ माता लक्ष्मी कहने लगी मैं तो राजा महराजा के घर भी नहीं रुखती फिर तुम्हारे घर कैसे रुख जाओ पर साहुकार्णी उसी हाथ पकड़ कर बल पूर्वक चौकी पर बिठा दिया तब माता लक्ष्मी ने साक्षा दर्शन दिये भक्तों उस दिन के बाद से साहुकार की घर में धन धान्नी की कोई कमी न रही और साहुकार में भी माता लक्ष्मी की भक्त बन गई भक्तों और घर में रोज साप सफाई करके माता लक्ष्मी का पूजन करने लगी इसी तरहा भक्तों माता लक्ष्मी के चमतकार की एक और कथा है आईए श्रवन करते है मालाक्ष्मी की ये है कहानी कथा है भगतु बड़ी पुरानी किसी गाँ में एक मंदिर ता मालाक्ष्मी का सरता नामक इक थी कन्या का मह जिसका भूल बेचना मालाक्ष्मी मंदिर के बाहर बैटे अपनी दुखाने लगाकर माता पिता है ना सरता की घर में रहती है मामा की मामा फूल को खरीद के लाता पूल पूलों की माला बनाता जो ही भगत मंदिर में आए मालाक्ष्मी को फूल चड़ाए जिन्हें बेचती बाहर सरिता पुजर बसर सब यसी से चलता भगतु सरिता और उसकी मामा फूल बेचकर ही अपना गुजारा किया करते थे मामा फूल खरीद कर लाता और माला बना कर सरिता को दे देता जिन्हें सरिता माता लक्ष्मी के मंदिर के बाहर बेचा करती थी वो खाली समय में मंदिर के साफ सफाई भी करती और सुवे शाम माता लक्ष्मी के आरती में शामिल होती थी भगतों एक दिन एक सेट जी आया और कहने लगा मेरी बेटी की शादी है घर को सजाने के लिए बहुत से फूल चाहिए सरिता कहने लगी सेट जी हमारे पास इतने पैसे नहीं है जो आपके घर के लिए फूल ला सके पास में फूल बेशने वाला कोई और ना था तो सेट जी ने कुछ रूपया सरिता को दिया और कहने लगा मेरी बेटी की शादी में फूलों की माला बना कर ले आना सरिता ने अपने मामा को बताया और सेज जी का दिया हुआ रूपया अपने मामा को दे दिया जब बेटी की शादी का दिन आया तो सरिता का मामा बहुत सारे फूल खरीद कर उनकी मालाएं बना कर एक बैल गाड़ी में लेकर चल दिया भक्तों साथ में सरिता भी थी किन्तु रास्ते में बहुत कीचड़ था उनकी बैलगारी धस गई निकालने का प्रयास किया पर निकली नहीं भक्तों कुछ गाउं वालों को बुला कर धक्का लगवाया तो बैल गाड़ी ही पलट गई और सारे फूल की चड़ में गिर गए थे भक्तों सरितार उसका मामा बहुत ही उदास वे और सेट जी से जाकर माफी मांगने लगे थे भक्तों केहने लगे हम फूल तो लाएं सब की बना दे थी मा लाएं किन तो गिर गए सब की चड़ में क्रोध बढ़ा उस सेट को आया बोला मेरा पैसा है खाया अब मैं किस से फूल मागाओं इतना सुन कर दोनों डर गए वो चुप चाप ही अपनी घर गए क्रोध सेठ का भी तो चित है अलो नीने दी दस तक है सुब सर्ता जब मंदिर आई अपनी दुकान है विखरी पाई जिसे सेठ ने तुडवा दिया है क्रोध में बढ़कर पतला लिया है भक्तों सेठ जी ने जैसे तैसे अपनी लड़की की शादी तो कर दी अगले दिन सर्ता की दुकान को भी तुडवा दिया और मंदिर के पजारी को कहा यदि उस लड़की और उसके मामा ने यहाँ फूल बेचे तो तुम्हे भी मंदिर में नहीं रहने दूँगा जैसी ही सर्ता दुकान पर आई भक्तों तो उसने देखा कि दुकान तो तूटी ही पड़ी है वो समझ गई सेट ने ही तुड़वाई होगी वो परिशान होकर मालक्ष्मी के मंदिर में गई और मालक्ष्मी से माफी मांगने लगी कहने लगी ही मालक्ष्मी इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है हम फूल तो खरिद कर लाए थे किन तुझ सब कीचण में गिर गए अब सेट जी ने मेरी दुकान भी तुड़वा दी हमारा पेट कैसे पलेगा गुजारा कैसे होगा इतनी देर में पुजारी आकर बोला कि तुम आज के बाद मंदिर में मत आना नहीं तो सेट जी मुझे भी नहीं रहने देंगे इतना सुनकर सरिता बहुत मायूस हो गई थी भक्तों और अपने मामा के साथ घर आ गई अगले दिन जब पुजारी मंदिर गया तो मंदिर के पट भी नहीं खुले पुजारी ने गाओं वालों को बुलवा कर पट खोलने की कोशिश की किन्तु पट नहीं खुले ठक हार कर सब वापस लोट गए थे भक्तों ऐसे तीन दिन बीत गए है मंदिर के पट नहीं खुले है पुजारी तो हो बड़ परिशान है राम किवासी बड़ है रान है पुजारी को फिर सपना आया माता लाक्षमी ने ये बताया फूल बेचने वाले लड़की है देवा मेरी रोज भु करते उसको ना करने दिये दर्शन तभी मंदिर के हो गए पट बन उस कन्या को बुला के लाओ और मंदिर के पट खुलवाओ सुन करके है रान पुजारी उसने सेठ को बात बता दे दोनों सर्तां के घर आये अपने किये पर है पचताय भगतों इस तरह सेठ जी और मंदिर के पुजारी दोनों ने सर्ता और उसके मामा से शमाया अचना की पुजारी कहने लगे बेटी जब तक तुम जाकर मंदिर के पट नहीं खोलोगी तब तक मंदिर के पट नहीं खुलेंगे इतना सुनकर सर्ता पुजारी और सेठ जी के साथ माता लक्ष्मी के मंदिर पर सर्ता ने जयों ही द्वार पर हाथ रखा पट अपने आप खुल गए थे भगतों सर्ता बड़ी ही प्रसंद हुई और पुजारी तथा सेठ ने महालक्ष्मी से माफी मांगी ऐसी ममता मई है माता इसी प्रकार भक्तों माता लक्ष्मी के चमतकार की एक और कथा सुनाते हैं आपको किसी गाव में एक किसाने है और उसकी दो ही संताने है दोनों ही है उनके बेटे पिता की संद में केती करते दोनों की कर दी है शादी घर में दो बहुए भी आगे बड़ी सुशेल और छोटी चालाक है ये दो सब किसमत के हाथ है किसाने है मालक्ष्मी का पुजारी उसको नहीं यही है जानकारी दोनों को ही रखे बराबर देका था जो लाए कमा कर मालक्ष्मी का नाम सिमिरता कुछ धन हुन को अरपन करता माता सब किरपा है तुम्हारी भगतों इस प्रकार किसान अपने बेटों के साथ मिलकर खेती करता वो जब भी फसल बेच कराता अपनी दोनों बहुँओं को बराबर बराबर हिस्सों में धन देता कुछ धन वो मालक्ष्मी के चरणों में अरपित कर देता बड़ी बहु बहुत ही सुशील और गुणवान थी इसके विपरीद छोटी बहु बहुत ही चालाग थी भकतों वो देखती कि उसका ससुर माता लक्ष्मी के मंदिर में पैसे रखता है अब किसान चला जाता है तो छोटी बहु मंदिर में रखे होवे धन से कुछ धन चुरा लेती एक दिन किसान ने देख लिया भकतों उसने किसी से इस बात का जिक्र ना किया और हाँ जोड़कर महालक प्रार्थना कि कि हे माता मेरी छोटी बहु को सदबुधी देना इतना कहकर अगली दिन वो खेती करने चला गया भकतों तभी एक बुढ़िया ने उनके घर पर दस्तक दी दोनों बहु में बाहर आई बुढ़िया बोली मुझे भूख लगी है यदि तुम मुझे भूजन बना कर दे दो तो मैं बदले में तुम्हें धे सारा आशरवात दोंगी बड़ी बहु बोली है माता मैं भूजन बना कर लाती हूं छोटी बहु बोली माता मैं भी आपके लिए भूजन बना कर लाती हूं दोनों बहु ने बुढ़िया को भूजन कराया चोटी बहु ने ख दोनों बहुने जो भी पकाया उसने है बड़ प्रीम सिखाया भोजन करके लगी वो जाने कभी कहा है छोटी बहुने भोजन हमनी करा दिया है आशिरबाद ना हमें दिया है अपनी बात को आप भूल गए करके भोजन यूही चल दे बुढ़िया भोली भूनी ना में आशिरबाद अभी दे ना है पर दोनों को दोंगी बराबर के बुढ़िया इतना कह कर भगतुम बुढ़िया भोजन करके जाने लगी तो छोटी बहुने बोला कि आपने बोला था कि हमें मन चाहा अशिरबाद देंगी तब बुढ़िया बोली हाँ मुझे याद है तुम्हारे पास जितने गहने जेवर और धन है एक मटकी में रखक कर ले आओ मेरे आश्रवात से वो धन दुगना हो जाएगा दोनों बहुए अपने अपने जेवर और रखा हुआ धन मटकी में डाल कर लाई बुढ़िया ने दोनों मटकियों पर अपना हाथ रख दिया बड़ी बहु की मटकी में तुरंत ही धन दुगना हो गया और छोट चोटी बहु की मटकी मिट्टी से भर गई थी भक्तों छोटी बहु ये देखकर हैरान थी वो कहने लगी हे माता मेरी मटकी तो मिट्टी से भर गई जबकि मेरी जेठानी का धन दुगना हो गया मैंने आपको अच्छी अच्छी पक्वान खेलाए और मेरी जेठानी ने तो साधारन भोजन करवाया ये क्या चमतकार है तब बुढिया बोले तुम्हारी जेठानी के पास जो धन है सारा महिनत की कमाई का है जब कि तुम्हारे पास जो धन है उसमें से कुछ धन चोरी का है तुमने जो भोजन बनाया था वो चोरी के पैसों का है इसलिए तुम्हारी माकी में मिट्टी भर गई छोटी बहुत तुलत हाथ जोड़कत बुढ़िया के चर्णों में गिर गई थी भक्तों और बोली है माता मुझे ख्षमा करें तब महालक्ष्मी ने साक्षा दर्शन दे दिये भक्तों कितनी ही शिक्षा दी काफी छोटी बहुनी मांगे मांपी माता लक्षमी हो गई ती प्रसन ये मुझे ख्षा देती है ये कहानी ना करना चोड़ी बेमानी छोटी बहुनी जैसा किया था फिर माता ने माप किया है उसका भी इंसाप किया है इमानदार तुम जो अपना ओ गोदा बैसा जैसा चाहो रखना याद मेने बात कही जो फिर तो अंतर ध्यान होई हो माता लक्षमी नेली परिक्षा चोड़ी बहु को मिल गई शिक्षा तो भग्तों इस प्रकार से किसान की बात माता लक्षमी ने सुन ली और बुढिया के रोप में आकर उसकी छोटी बहु को सिक्षा भी दे दी उस दिन के बात से छोटी बहु ने एमानदारी का रास्ता अपनाया और घर पर कभी भी पैसों की हेरा फेरी ना की वो भी अपने ससुर और जठानी की तरा माता लक्षमी की भक्त बन गई भक्तों बोले लक्षमी माता की